सर्वोच्च न्यायालय के उस निर्णय का इंतजार करेंगे। लेकिन जो बिंदु आपने, जिसकी ओर आपने रेखांकित किया है, अव्वल तो कोर्ट ये पूछने के लिए तो आज कोर्ट ने उनको नहीं, बागी पक्ष को बुलाया है कि आप असली शिवसेना है या नकली शिवसेना। और शिवसेना क्या है? शिवसेना एक राजनीतिक पार्टी है जो सरकार चला रही है। तो शिवसेना पार्टी यानी संगठन है जो सरकार चला रहा है। तो असली शिवसेना अगर बागी एक एकनाथ शिंदे हैं तो फिर तो उन्हें भागे भागे फिरना नहीं चाहिए कि वो असम से लेके गुजरात तक भाग जाएं। असली शिवसेना संगठन, संगठन की ताकत, संगठन की क्षमता मेरे नजरिए में तो आज भी पार्टी के सुप्रीमो uddhav thackeray के पास है। सरकार को समर्थन देता है वो विधायक देता है, और मुख्यमंत्री जो चुना जाता है वो कि कितने विधायकों का समर्थन प्राप्त है, वो शिवसेना का है या वो एनसीपी का है, वो कांग्रेस का है, वो निर्दलीय है। तो कुछ विधायक जो वहां जा रहे हैं वो वहां ये दावा करें कि असली शिवसेना हम हैं, ये बात तो वैसे ही खारिज हो जाती है। दूसरी बात, मैं चूंकि सभी विद्वान साथियों ने कानूनी बात की है, लेकिन मेरा जो मुझे जो एक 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 जो कल से आज तक जो स्थितियां बदली हैं, एक औसत मत मतदाता के नजरिए से, एक आपके एक आम दर्शक के नजरिए से, मैं एक आम आदमी के नजरिए से कुछ चीजें मेरे मुझे मेरे दिमाग को मथ रही हैं और मेरे मन में जो सवाल उठ रहे हैं वो मैं आपके सामने रख सकता हूं कि देखिए, हम लोकतंत्र में हैं और बार-बार ये कहा जाता है कि लोकतांत्रिक संस्थाओं में न्यायपालिका, कार्यपालिका और विधायिका में आपस में तीनों स्तंभों में टकराव नहीं होना चाहिए। लेकिन इस मामले में हम देख रहे हैं कि संवैधानिक संस्थाओं में इन तीनों स्तंभों में हमें टकराव की स्थिति दिख रही है और ये टकराव बहुत हमारे सिस्टम के भलाई में नहीं दिख रहा है। देखिए, पूरे सम्मान के साथ मैं कहना चाहता हूं, मैं एक आम आदमी को रिप्रेजेंट कर रहा हूं इस वक्त, कि न्यायपालिका ने इस मामले में कानून बनाने वाली संस्था कौन है? विधानसभाएं और संसद। तो एक जो सर्वोच्च अदालत है उसने उस उसकी सर्वोच्चता का सम्मान नहीं किया जो कानून बनाती है। दूसरी संस्था विधायिका, उसकी सर्वोच्चता का सम्मान नहीं किया। ये दूसरा, स्पीकर के लिए बहुत साफ व्यवस्थाएं हैं कि उसके निर्णय को आमतौर पर चुनौती नहीं दी जा सकती। इसके बाद भी जब आ, माननीय न्यायालय चार पक्षों को नोटिस देता है तो उनमें एक वो संस्था भी है जो कानून बनाती है। मैं बार बार अंडरलाइन करके इस बात का ज़िक्र करूँगा कि कानून बनाने वाली संस्था को नोटिस दिया गया है। स्पीकर के फैसले को पर सवाल खड़ा किया गया है। जबकि जो स्पीकर के लिए जो स्पीकर, मान लीजिए स्पीकर में आपका विश्वास है तो भाई उसका एक निर्धारित प्रक्रिया है, विधानसभा की प्रतिक्रिया, प्रक्रिया है, संसद की प्रक्रिया है, उस, उसका एक एक प्रॉपर तरीका है, विधान सत्र चल रहा हो, चौदह दिन का वक्त हो, आप हार्ड कॉपी में आपको देना पड़ेगा, सरकारी उस पर देना पड़ेगा, लेकिन आप एक एक अनाव एक अनजाने से गुमनाम मेल पे आप भेजते हैं और कहते हैं कि जी हमें आप में भरोसा नहीं है। मैं एक आम आदमी की नज़र से सवाल इस बात को रख रहा हूँ और माननीय न्यायालय कहता है कि स्पीकर के खिलाफ तो अविश्वास का प्रस्ताव या अविश्वास लंबित है। भाई कैसे लंबित है? स्पीकर के पास कैसे लंबित है? स्पीकर ने तो उस मामले को निपटा दिया कि एक गुमनाम मेल आ जाए, गुमनाम पत्र आ जाए, जा ना उसके हस्ताक्षरों की वो जाँच करें। आप जानते हैं मेल पर कितने लोगों के डिजिटल सिग्नेचर हैं जो विधानसभा के रिकॉर्ड में सिग्नेचर से मेल खाते हैं। क्या वो पत्र भेजा गया? क्या वो भौतिक रूप से दैहिक रूप से खुद स्पीकर के सामने उपस्थित हुए? नहीं हुए। जब नहीं हुए तो आप स्पीकर स्पीकर पर सवाल कैसे उठा सकते अगर स्पीकर ने अपने नाते ये फैसला लिया तो। तो एक तो न्यायपालिका ने विधानसभा की इस सर्वोच्चता का सम्मान नहीं किया। अब विधायिका में देखिए विधानसभा हो गया और दूसरा राज्यपाल जो राष्ट्रपति का प्रतिनिधि है, संवैधानिक प्रतिनिधि है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि राष्ट्रपति के इस प्रतिनिधि ने विधायिका के दूसरे पक्ष का, यानी विधानसभा का, स्पीकर और लोकसभा अध्यक्ष, स्पीकर और विधानसभा अध्यक्ष और राज्यपाल, ये कमोबेश अपने अपने स्तर पर स्वायत्त निर्णय लेने के लिए अधिकृत हैं और हमारा संविधान उसके लिए उनको अधिकारी बनाता है। तो एक शिखर ने दूसरे शिखर का सम्मान नहीं किया, एक शिखर ने तीसरे शिखर यानी न्यायपालिका का भी सम्मान नहीं किया। कैसे नहीं किया? मैं एक कॉमन मैन के नजर से ऑब्जर्व कर रहा हूँ कि मैं राज्यपाल हूँ और मैं देखता हूँ कि 27 जून को न्यायपालिका ने चार लोगों को नोटिस दिया है और 11 जुलाई तक सारी स्थितियाँ रोक दी हैं, सारी स्थितियाँ रोक दी हैं। तो एक राज्यपाल के रूप में मेरा दायित्व बनता है कि मैं उस सर्वोच्च न्यायालय का सम्मान करूँ।
क्योंकि अगर वो रोक दिया गया है तो अयोग्यता का मसला भी आएगा, स्पीकर का मसला भी आएगा, सारे मसले आएंगे। लेकिन मैं सर्वोच्च न्यायालय को ताक में रख के, क्योंकि मैं राज्यपाल हूं, तो मैं आदेश देता हूं कि 24 घंटे के अंदर आप या 30 शाम को 5 बजे तक आप अपना फ्लोर टेस्ट कराइए। अरे भाई, फ्लोर टेस्ट के बारे में तो हम इतने दिनों से लगातार चर्चा कर रहे हैं कि जो फैसला होगा उद्धव सरकार का वो तो विधानसभा में ही होना है, फ्लोर टेस्ट पे होना है। राज्यपाल को कहना है, राज्यपाल को बोलना है कि आप फ्लोर टेस्ट कराइए, क्योंकि अपने सामने परेड करा करके वो वैसे ही एक कलंक कथा अपने खाते में जोड़ चुके हैं, तो अब तो वो दोबारा परेड कराने की हिम्मत भी नहीं है उनका, कोई उनका नैतिक साहस भी नहीं है उनके पास तो। लेकिन कोई बात नहीं, हम ये मान लेते हैं कि राज्यपाल ने supreme court की अवहेलना कर दी। अब राज्यपाल ने दूसरा जो स्पीकर है, स्पीकर के पद की उसकी भी अवहेलना की, जो शपथ जिसको उन्होंने खुद दिलाई मुख्यमंत्री, उस पद की अवहेलना की। हम तो लगातार अभी तक ये जानते रहे, हालांकि जिक्र आया था कि प्रेम कुमार जी ने कहा था कि प्रतिपक्ष के नेता को एक बार बुलाया, उनको सुना और आपने जो है वर्डिक्ट दे दिया कि भाई फ्लोर टेस्ट कराओ। अरे अभी भी वो विधानसभा में सदन के नेता हैं जिनको आपने शपथ दिलाई है, तो आप और वहां से प्रस्ताव जब तक नहीं आएगा, जब तक आप उनसे बात नहीं करेंगे कि श्रीमान आपकी स्थिति क्या है, प्रतिपक्ष के नेता ये बोल रहे हैं, तो ये राज्यपाल के स्तर पर जो तीसरी बात है, मुझे ऐसा लगता है कि इसके बाद राज्यपाल ने जो है आ, अपने आप को खुद सवालों के घेरे में खड़ा कर लिया है और इन सवालों से वो बच नहीं सकते। इसलिए नहीं बच सकते कि क्योंकि एक, मैं तो साफ कहता हूं, स्पष्ट कहता हूं कि एक सप्ताह तक राज्यपाल क्या कर रहे थे जब वो सूरत जा रहे थे, जब वो गुवाहाटी जा रहे थे, उन्होंने वो संख्या 29, 32, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37 होने तक का इंतजार किया, 37 होने का इंतजार किया। इसके बाद उन्होंने जो है वो, तब तक वो बीमार थे, अस्पताल में थे। लेकिन आपको मैं बता दूं, संवैधानिक स्थिति के नाते, संवैधानिक स्थिति यह है कि कोई भी राजभवन, राज्यपाल इस तरह से सूना नहीं रह सकता। अगर राज्यपाल 7 दिन के लिए बीमार हैं तो गोवा के राज्यपाल को या राष्ट्र माननीय राष्ट्रपति जिसको चाहे उसको कुछ एक हफ्ते के लिए कार्यवाहक राज्यपाल की शपथ दिलाना चाहिए, जो जो मुख्य न्यायाधीश शपथ दिलाए। एक कार्यवाहक राज्यपाल होना चाहिए था जो नहीं हुआ, और वो जब तक बीमार रहे, जब तक बीमार रहे, ये संयोग है कि उसके अगले दिन 37 की संस्था संख्या पूरी हो गई, और जब संख्या पूरी हो गई तो उन्होंने देवेंद्र फडणवीस को भी मिल लिया, और उसके बाद वो उन्होंने फ्लोर टेस्ट का भी निर्देश जारी कर दिया। फिर सारे हबड़ तबड़ में सारे काम ये हो रहे हैं।
तो ये जो जो स्थितियाँ हैं कि इससे ऐसा लगता है कि राज्यपाल को बार बार ये जो चीज़ें हैं, उनको अपनी गरिमा, अपने पद, अपने अधिकार, अपने संविधान, अपनी सुरक्षा, अपने दायित्व का कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ है। अब चार पार्टियों को अगर भाई माननीय supreme court ने तो इस बात का इसीलिए तो उनको नोटिस नहीं दिया, क्योंकि वो राजभवन का सम्मान करना चाह रहे थे। उन्होंने Maharashtra पुलिस को नोटिस दिया, उन्होंने केंद्र सरकार को नोटिस दिया, उन्होंने Maharashtra सरकार को नोटिस दे दिया और विधानसभा को भी नोटिस दे दिया, जिस पर मैंने अपनी आपत्ति आपको बताई है। पांचवा राजभवन बनता था कि भाई इनको रुक जाओ, अभी आप फ्लोर टेस्ट का निर्देश मत देना, 11 जुलाई तक हम हम इस मामले पर सुनवाई करेंगे। लेकिन चूँकि राजभवन को, राज्यपाल को वो ऐसा नहीं कह सकते, तो राज्यपाल को भी इस मामले में फिर ध्यान रखना चाहिए था। या अगर supreme court ने ये बात बोली है तो उनको उसका उल्लंघन करते हुए 30 तारीख की पाँच बजे शाम तक क्यों फ्लोर टेस्ट कराना है? तो ये चीज़ एक ये भी है। एक अंतिम बात कह के मैं अपनी बात समाप्त करूँगा कि देखिए ठीक है, अनुच्छेद 226 के तहत जैसे कि अभी ज़िक्र आया, हाई कोर्ट को सारी शक्तियाँ प्राप्त हैं, वहाँ वो जा सकते थे, नहीं गए। इश्तियाक अली साहब बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि हर मामले में केवल धाराओं और अनुच्छेद के ज़रिए नहीं हो सकता। मैं एक बार बार अंतिम बात में भी कह रहा हूँ कि मैं कॉमन मैन के नज़रिए से कह रहा हूँ, एक शब्द होता है सर्कमस्टेंशियल एविडेंसेस, यानी इस पूरे मामले में, पूरे प्रकरण में परिस्थिति जन्य साक्ष्य क्या कहते हैं। परिस्थिति जन्य साक्ष्य ये कहते हैं कि जिस पार्टी के नेता में उनकी पार्टी के कुछ विधायकों को अविश्वास हो गया, वो उन्होंने उनको कम्युनिकेट नहीं किया, उनको बिना बताए गुजरात भाग गए, उनमें मंत्री हैं, पचहत्तर परसेंट मंत्री हैं, यानी आपकी सरकार की सारी कैबिनेट जिस संविधान की शपथ लेती है उस शपथ का उल्लंघन करते हुए Maharashtra की सीमावर्ती राज्य है, अचानक कुछ हो जाए तो आप बिना बताए चुपचाप सदन के नेता को कैसे जा सकते हैं? ये मेरी नजर में तो संवैधानिक अपराध है। वो आप असम चले जाते हैं, कामाख्या देवी चले जाते हैं, यहाँ Maharashtra में सीमा पे कुछ हमला हो जाए, क्या हो जाए, ताज होटल जैसा दंगा हो जाए, क्या हो जाए, तो सेवेंटी परसेंट मंत्री वहाँ हैं। तो एक आपने, मुझे लगता है कि ये ये गड़बड़ हुई। जैसे ही ये गड़बड़ शुरू हुई, भगवान करे सौ सौ वर्ष पूरे करें, उनको अचानक राज्यपाल जी को ऐसे मौके पे ही कोविड होना था, उनको कोविड भी हो गया, चलिए कोई बात नहीं। अब वहाँ चले जाते हैं, धमकी की बात नहीं आती है, एफआईआर की बात नहीं आती है, और supreme court में आप अपनी हिफाजत मांगते हैं, सुरक्षा मांगते हैं।
आपने <laughs> Maharashtra में कहीं कोई एफआईआर दर्ज की है? बल्कि एक उलट एविडेंस जो आता है वो एक नितिन देशमुख शायद उनका नाम था कि नितिन देशमुख जो थे वो पिट पिटा के आते हैं, वो अपना वीडियो बताते हैं कि भाई देखो मेरे साथ गुजरात पुलिस ने ये व्यवहार किया। एक मंत्री, एक विधायक को कोई भी राज्य की पुलिस है ऐसे व्यवहार नहीं कर सकती। तो एक ये बात हो गई। एक बात और हो गई कि हाई कोर्ट, जैसे कि supreme court ने पूछ के एक रस्म अदायगी कर दी कि भाई आप हाई कोर्ट में क्यों नहीं गए, उन्होंने कह दिया ये मामला बड़ा गंभीर है, यानी मतलब ये है कि गंभीर मामलों के लिए तो हम आपकी शरण में आएंगे, हाई कोर्ट तो कैजुअल मामले सुनने के लिए, छोटे मोटे मामले सुनने के लिए है, जबकि 226 की जो बात आई है वो ठीक है। एक सौ तिरसठ दो की जो बात एक और आती है कि राज्यपाल को विवेक का अधिकार प्राप्त है, विवेक अधिकार है, लेकिन विवेक का अधिकार ऐसा नहीं है, विवेक के लिए वो सलाह लेगा, राष्ट्रपति के मामले में भी है और राज्यपाल के मामले में भी है कि वो उस मामले में जो सदन का नेता है, सरकार का मुखिया है, उससे परामर्श लेगा ही लेगा। तो मैं कुल मिलाकर के अब मैं समाप्त ये करना चाहता हूं कि इस मामले में देखिए जो परिस्थितिजन्य साक्ष्य हैं वो सारे के सारे बागी विधायकों के साथ जो हैं। अच्छा देखिए, हम सारे प्रकरण में अभी निर्दलीय विधायकों का तो हमने सोचा ही नहीं, निर्दलीय नौ दस विधायक हैं, उनकी भूमिका क्या होगी, वो कैसे गए, वो कहाँ जाएंगे, पहले किसके समर्थन में थे, अब किसके समर्थन में, वो एक अलग अलग उसका एक वैधानिक रूप है। लेकिन इसके पीछे लोकतंत्र जो हुआ है, लोकतंत्र को जो मंशा है, मेरी नजर में उसको धक्का लगा है। लोकतांत्रिक संस्थाओं में आपसी टकराव देखने को मिला है। यह भी देखने को मिला है कि शायद केंद्र सरकार इसमें कहीं ना कहीं पर्दे के पीछे से भूमिका निभा पा रही निभा रही है, जो कि बाद में बोल दिया गया। तो एक आम आदमी के नाते मैं पुनः इस बात को दोहराते हुए अपनी बात समाप्त करूंगा कि मेरा मन विचलित है और इन न्याय, इस लोकतंत्र के इन स्तंभों में टकराव को देखते हुए मुझे बड़ी चिंता हो रही है। जी।
बिल्कुल, ये चिंता वाजिब है जो आप कह रहे हैं बादल साहब।